हेलो दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग। स्वागत है सबका इन्फो बेयर में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका बेयर। दोस्तों तो पहले तो आ, सबका बहुत बहुत शुक्रिया और थैंक यू वेरी मच। आपके इस प्यार की वजह से हम लोग बहुत ही जल्दी 3000 सब्सक्राइबर क्रॉस कर चुके हैं। Telegram चैनल पे भी बहुत ज़्यादा फटाफट हम लोग ग्रो कर रहे हैं और साथ ही साथ में हमारा जो न्यूज़ पोर्टल है बेयर न्यूज़ डॉट इन, वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा विजिट्स आ रहे हैं और वो दिन ब दिन बढ़ रहे हैं। सब चीज़ों के लिए दोस्तों बहुत धन्यवाद। अब जैसे कि मैं हमेशा बोलता हूं आपको, हमारे यहाँ पे एजुकेशन सेशन चलता है सैटरडे संडे को। आज का वीडियो थोड़ा लेट बना रहा हूँ, थोड़ा बिजी था मैं, शायद आपको पता है मेरा सॉफ्टवेयर कंपनी भी है तो वहाँ पे भी बिजी रहता हूँ थोड़ा, तो आज टाइम मिला है तो मैंने सोचा आपको ये एजुकेशनल एक वीडियो था वो बना दूं। एक भाई ने पूछा था कि भाई Cash Flow Statement जो होता है किस तरह से पढ़ा जाता है और उसमें क्या-क्या चीज़ें होती है, किस तरह से समझा जाता है कंपनी के पास कितना पैसा है और किस तरह से कंपनी मूव कर सकती है, इसके बारे में बात करेंगे। आ, एक आ, तरीका कुछ इस तरह से होगा दोस्तों, एक कंपनी सिलेक्ट करेंगे और उस पे एक वेबसाइट में आपको बताऊंगा जहां पे काफी सारी डिटेल में चीजें दी होती है, वहां पर जाके हर एक चीज के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे और बाद में एक कंक्लूजन दूंगा। तो इमीडिएटली चलते हैं दोस्तों उस साइट पर एक शेयर चूज करने। साइट है दोस्तों Screener डॉट इन और जो शेयर मैंने चूज किया हुआ है वो मेरे ख्याल से आईटीसी है, क्योंकि अभी आईटीसी के पास काफी अच्छे अच्छे न्यूज है, काफी ज्यादा मूव जो है आईटीसी फिलहाल दिखा रहा है, इसलिए मैंने आईटीसी को जो है वो सिलेक्ट किया हुआ। आपको एक बार इस साइट का राउंड अप करा देता हूं मैं। देखिए यहाँ पे अगर आप आ जाते हो तो यहाँ पे आप टाइप कर दो आईटीसी, माफ कीजिएगा आईटीसी, ये आ गया आईटीसी लिमिटेड। तो यहाँ पे आपको पूरी चीज देखने को मिल जाएगी जो हमें मनी कंट्रोल पे भी देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे काफी सारी चीजें आप बाद में ऐड भी कर सकते हो, रेशियोज काफी सारे आते हैं, चार्ट है, वापस से एनालिसिस अगर कुछ करना है वो है, पीयर कंपैरिजन है, क्वार्टर रिजल्ट्स आते हैं, profit and loss, balance sheet, cash flow, ratios, investors, docs भी है। तो काफी सारी चीजें जो है ना आपको इसी साइट पे मिल जाती है, तो कहीं जाना नहीं पड़ता। मुझे एक्चुअली ये साइट रेशियो के लिए मैं हमेशा स्टडी करता हूँ क्योंकि इसमें डिटेल जो है ना काफी प्रॉपर तरीके से दी जाती है, तो देखने में और पढ़ने में आसानी होती है। तो Screener डॉट इन है, यूआरएल जो है मैं चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो अगर आप किसी अपने कंपनी का जो है वो अगर रिव्यू करना चाहते हो तो आप बिल्कुल वहां पे जाके इसको ट्राई कीजिएगा। बात है कैश फ्लो की, तो मैं अभी कैश फ्लो पे हूं। आप देख सकते हो 2009 से लेकर के जरूर 2020 तक का यहाँ पे चार्ट लगा हुआ है। कुछ मेरे ख्याल से ये आ, दस साल का है, दस ग्यारह साल का चार्ट है, बारह साल का चार्ट है, माफ कीजिएगा, बारह साल का चार्ट है, पूरा बारह साल का चार्ट हमें सामने देखने को मिल जाता है। और उसके साथ साथ में काफी सारी डिटेल्स भी है। तो इस पहले मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे तीन चीजें इंपॉर्टेंट होती है कैश फ्लो में। पहली होती है जो कैश हमें operating activities से मिलता है, जो हम रेगुलर बिजनेस करते हैं वहां से जो प्रॉफिट एंड लॉस होता है वो होता है हमारा operating एक्टिविटी। Investing एक्टिविटी होता है दोस्तों कंपनी की इन्वेस्टमेंट्स, वो चाहे कंपनी ने अपने शेयर्स में की हो या कंपनी ने अपने प्रॉपर्टीज में की हो या कंपनी ने किसी और कंपनी के शेयर्स में की हो, ठीक है। तीसरी चीज होती है दोस्तों फाइनेंसिंग। कंपनी चलाने के लिए हमें लोन लेना पड़ता है और उस रिलेटेड जो भी चीज आती है वो आ जाती है दोस्तों फाइनेंसिंग में, ठीक है। तो पहले बात करेंगे दोस्तों हम लोग कैश फ्रॉम operating activities के बारे में, ठीक है। और वो आईटीसी का 2020 का जो कैश फ्रॉम operating activities है वो है लगभग साढ़े चौदह हजार नहीं चौदह हजार छह सौ नब्बे करोड़। अमाउंट इन करोड़ में है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो अमाउंट इन करोड़ में है, ठीक है। अब मैं इसको ओपन कर लेता हूं तो हमें डिटेल में देखने को मिलेगा। प्रॉफिट फ्रॉम ऑपरेशंस जो है वो लगभग है उन्नीस हजार चार सौ सोलह रुपए का प्रॉफिट हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और उसके सब हेडर्स भी दिए हुए हैं, यहाँ पे रिसीवेबल्स है, यानी कुछ पैसे जो है हमें आने वाले हैं वो है लगभग एक हजार चार सौ ग्यारह करोड़ के। इन्वेंट्रीज जो हमने मेंटेन की हुई है, जो खरीदी हुई है, मतलब उस खरीदने के लिए हमें पैसा पे करना पड़ा है, तो वो हमें दिखाया गया, यहाँ पे दिखाया गया है माइनस फाइव जीरो एट। पेएबल है, यानी हमें आने वाले टाइम में किसी को पैसे पे करने हैं और वो जो पे करने हैं वो लगभग माइनस सिक्स जीरो सेवन करोड़, मतलब जो जाने वाला पैसा है वो माइनस में दिखाया गया है। तो आप आपको जो है बेटर समझ में आ जाए, ठीक है। यहाँ पे अदर वर्किंग कैपिटल का जो पैसा है वो लगभग जीरो है, तो छोड़ दीजिए इसको। अब वर्किंग कैपिटल चार्जेस जो है दोस्तों वो है प्लस टू नाइन सिक्स, यानी इतना पैसा डेफिनेटली यहाँ से जो है होल्ड पे है, या फिर आप बोल सकते हो ये आ, पेंडिंग एक्सपेंडिचर है, अभी फिलहाल स्टोर्ड है, बाद में इसका क्या करना है देखेंगे। डायरेक्ट टैक्सेस है, मतलब जो गवर्नमेंट हमें टैक्स लगाती है वो डायरेक्ट टैक्सेस होते हैं, तो वो डेफिनेटली माइनस होंगे। वो आप इस चीज को ज्यादा से ज्यादा अवॉइड वो कर सकते हो। ये टैक्सेस है, ये पे करना ही होता है, चाहे कंपनी प्रॉफिट में रहे, कम प्रॉफिट में रहे, लॉस में रहे, टैक्सेस वहां पे आने ही आने हैं आपको, ठीक है। तो एक चीज समझ में आ गई यहाँ से कि भाई कितना पैसा आने वाला है, कॉन्सेप्ट आपको समझने की चीज है। रिसीवेबल मतलब आने वाले टाइम में मेरे पास आएगा, इन्वेंट्री मतलब जो मेरे पास पैसा, जो सामान है, जो रॉ मटेरियल है, उसमें मैं ऑलरेडी पैसे डाल चुका हूं, तो वो पैसा मेरा ब्लॉक है। तीसरी चीज है दोस्तों पेएबल, पेएबल मतलब पैसा जाने वाला है, तो इसको माइनस में दिया हुआ है। और नीचे आप जैसे स्क्रॉल करोगे डायरेक्ट टैक्सेस, तो वो भी यहाँ पे माइनस में दिया हुआ है। तो ये हमारा वर्किंग एक्टिविटी है। अगर ये सब का आप कैलकुलेशन कर लोगे ये पूरे अमाउंट का, तो आपको एट द एंड ये सब जब आप इसमें से प्लस माइनस करोगे तो आपको ये जो है वो चौदह हजार छह सौ नब्बे रुपए आ जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों investing activities की। ये थोड़ा लंबा चार्ट है तो थोड़ा ध्यान से सुनिएगा।
फिक्स्ड असेट परचेस मतलब कंपनी ने जो भी फिक्स्ड असेट परचेस की है उसके लिए कंपनी को पे करना पड़ा है लगभग 2441 करोड़। और जो पुराने असेट्स थे कंपनी के, शायद जो असेट्स पड़े हुए तो जब कंपनी ने बेचे तो इन रिटर्न में उनको मिले 27 करोड़। इन्वेस्टमेंट परचेस में अगर आप देखोगे तो कंपनी ने जितना भी इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, मतलब शेयर्स खरीदे हैं दूसरे कंपनीज के या बॉन्ड्स खरीदे, उनमें से लगभग 79,000 करोड़ जो है उनको पे करना पड़ा है। और उसके बाद में जो इन्वेस्टमेंट्स बेचे हैं कंपनी ने, अपने शायद शेयर्स बेचे हैं, अपनी इन्वेस्टमेंट्स बेची है, तो उसके बदले कंपनी को मिला है लगभग 75,800 करोड़ का। इंटरेस्ट रिसीव्ड, मतलब अभी कंपनी ने शायद किसी को, जैसे मैंने कहा कि इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट दी हुई है तो उसके रिटर्न में इंटरेस्ट मिलता है, शायद किसी के बॉन्ड खरीदे हैं कंपनी ने तो उसमें रिटर्न इंटरेस्ट मिलता है उनको, तो इंटरेस्ट कितना मिला है अपने को 1513 करोड़ का, ठीक है। अब डिविडेंड रिसीव्ड, यानी अभी कंपनी ने इन्वेस्टमेंट जो की है तो उसके बदले में शेयर्स खरीदे होंगे तो शेयर्स का डिविडेंड भी मिलेगा, तो उनको डिविडेंड इनकम जो है वो लगभग 17 करोड़ का डिविडेंड मिला हुआ है। अभी इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरीज, यानी कंपनी की अगर कोई सब्सिडरी है और इसमें कंपनी की इन्वेस्टमेंट है तो वहां से भी कंपनी को रिटर्न आता है, यानी कि प्रॉफिट जो होता है वो कंपनी को रिटर्न आता है, वो लगभग जीरो है, मतलब जीरो ही है, लगभग बोलना शायद गलत होगा, जीरो ही है। Investment in group of COS यानी कंपनीज ऑफ ग्रुप में अगर कोई इन्वेस्टमेंट है तो वो भी जीरो है। शेयर कैंसल्ड है तो उसमें भी अभी जीरो है। एक्विजिशन ऑफ कंपनी फिलहाल कोई है नहीं तो जीरो है। अदर इन्वेस्टमेंट आइटम अगर कुछ है तो यहाँ पे डिस्प्ले नहीं की जाते, वो छोटे मोटे आइटम रहते हैं इन्वेस्टमेंट के, तो वहां पे उन्होंने लगभग इन्वेस्टमेंट की है 1290 करोड़ की, यानी माइनस, यानी पैसा गया। अब ये सबका कैलकुलेशन जब आप करोगे दोस्तों तो आपको एक पता चलेगा कंपनी ने आ, बेच करके या फिर आने वाला पैसा कम है और जाने वाला जो पैसा है वो ज्यादा हुआ है। यहाँ पे छोटी सी चीज का कैलकुलेशन बताऊंगा। फिक्स असेट जो परचेस, फिक्स असेट माफ कीजिएगा, इन्वेस्टमेंट जो परचेस की है हमने वो 79,000 करोड़ की परचेस की है और जो बेच पाए हम लोग वो 75,000 करोड़ का बेच पाए, तो यही पे जो है लगभग 4,000 करोड़ का डिफरेंस हमें देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली ये माइनस छह हजार एक सौ चौहत्तर रुपए का हमें माइनस में दिखाई दे रहा है अमाउंट, ठीक है। अब बचता है financing activity. Financing activity वो होता है जैसे मैंने बोला कि आप अगर किस चीज के लिए फाइनेंस ले रहे हो, पैसा कंपनी में ले रहे हो या किसी कंपनी को पैसा दे रहे हो, तो उस टाइप की एक्टिविटीज यहाँ पे आती है। यानी बॉन्ड्स हो गए आपके, शायद कुछ कॉन्ट्रैक्ट पेपर्स हो या और भी चीजें हो सकते हैं यहाँ पे। अब प्रोसीडिंग फॉर शेयर्स, अभी शेयर्स प्रोसीडिंग के लिए लगभग 625 करोड़ रुपए हमने दिए हुए हैं। प्रोसीडिंग फ्रॉम बोरोइंग्स यहाँ पे जीरो है। रीपेमेंट ऑफ बोरोइंग यानी जहां से और जैसे प्रोसीडिंग ऑफ शेयर से बोरोइंग से, यानी हमने पैसे लिए या बोरोइंग्स ली, माफ कीजिएगा दी, आई एम सो सॉरी, माफ कीजिएगा, बोरोइंग्स जो हमने दी तो वहां से पैसा आया, और रीपेमेंट मतलब हमने जो बोरोइंग्स ली थी उसका रीपेमेंट भी करना पड़ रहा है, तो वहां से देखिए लगभग माइनस तीन करोड़ हमें देना पड़ रहा है। यानी प्रोसीडिंग ऑफ शेयर्स में हमने पैसे लिए उधार तो उसका 625 करोड़ आया, बोरोइंग्स से फिर पैसे लिए तो उसका जीरो भी मतलब लिए नहीं है जीरो में। रीपेमेंट मतलब जिनसे लिए थे उनको वापस कर रहे हैं। इंटरेस्ट पेमेंट इन फाइनेंस मतलब जो भी कर्जा लिया था उसका हम लोग पे कर रहे हैं। डिविडेंड पेड मतलब जो भी शेयर्स हमारे कंपनी के मार्केट में है उनको डिविडेंड भी तो पे करना है, तो हमने डिविडेंड पे किया, लगभग साढ़े सात हजार करोड़ का डिविडेंड पे हुआ। आ, मेरे ख्याल से एक हजार पाँच परसेंट का कुछ डिविडेंड पे किया था इस बार आईटीसी ने, तो उसका कैलकुलेशन आप इसमें कर सकते हो। फाइनेंशियल लायबिलिटीज कंपनी के ऊपर अभी फिलहाल 50 करोड़ की है, अब तक तो नहीं थी बट अभी 2020 में फाइनेंशियल लायबिलिटीज कंपनी के ऊपर आ गई है। तो अदर financial activities आप देखोगे तो लगभग डेढ़ हजार करोड़, यानी सबका कैलकुलेशन आप करोगे दोस्तों तो लगभग कंपनी के पास जो कैश है, नेट कैश इन हैंड जिसे बोलते हैं, वो सिर्फ 3,334 करोड़ का है। और आप इसके पीछे भी देखोगे आईटीसी का 2011 में आईटीसी बहुत ही स्ट्रांग दिखाई दे रहा था, एक हजार अट्ठावन करोड़ का कैश कंपनी के हाथ में था। और उसके बाद में आप कंपनी की हालत देख रहे हो, minus ninety, minus thirty two, minus ninety three, फिर टू सिक्स सिक्स, फिर सेवेंटी फाइव और फिर माइनस वन सिक्स सिक्स। यहाँ पे आईटीसी का परफॉर्मेंस अगर आप देखोगे तो जरूर नीचे आया होगा, वन सिक्सटी नाइन और थ्री थ्री फोर यहाँ पे सुधरता हुआ बिल्कुल दिख रहा है। अब ये चीज आप देखोगे कि इंपॉर्टेंस क्या है, कहां पे गलती हो रही है पर कहां पे मिस्टेक हो रही है वो क्लियरली दिखाई दे रहा है। कंपनी जिस तरह से चल रही है बहुत ही फर्स्ट क्लास चल रही है। अगर आप देखोगे तीन हजार, चार हजार, पांच हजार, छह हजार, सात सात, आठ आठ, नौ नौ, दस, तेरह, बारह, चौदह, तो साढ़े चौदह हजार करोड़ का तो सिर्फ कंपनी का operating आइटम है, operating प्रॉफिट है। अब investing में कहाँ गलती हो रही है वो कंपनी को सुधारने की बहुत ज्यादा जरूरत है। financing activities में अगर investing एक्टिविटीज सुधर सकती है तो financing activities में डेफिनेटली उसका फायदा होगा कंपनी को। तो यहाँ पे एक गलती तो समझ में आ जाती है जिसकी सुधारने की कंपनी को बहुत ज्यादा जरूरत है। अगर यहाँ पे सुधर जाती है कंपनी तो कंपनी का आने वाला फ्यूचर बहुत ही बढ़िया रहेगा। थोड़ी सी मुश्किलात होती है बट पॉसिबल है, ऐसी कुछ चीज है नहीं कि हम लोग कर नहीं सकती। तो अभी इसमें क्या-क्या चीजें करनी चाहिए, क्या नहीं करनी चाहिए ये बता सकते हैं, बट अभी शायद वो टाइम नहीं है। आप उतने समझदार हो, आप खुद पता कर ले सकते हो। अगर समझ में नहीं आता है तो आप कमेंट में पूछ सकते हो, मैं बिल्कुल कमेंट में आपको बताऊंगा कि क्या-क्या चीजें यहाँ पे थोड़ी चेंज कर सकते हैं या हो सकती है।
तो आप सोचिए और आपको अगर पता चलती है तो डेफिनेटली हमें कमेंट में बताइएगा और ये ज़रूर बताइएगा कि इस Cash Flow Statement का जो पढ़ने का सिस्टम है वो क्या आपको समझ में आया। और अगर भी कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों, और Subscribe करना ना भूलिएगा। आपके सब्सक्रिप्शन से दोस्तों मोटिवेशन मिलता है। और दूसरी चीज, बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियोस आपको पता चल सके। बेयर न्यूज़ डॉट इन आपके लिए हमेशा खुला है, कभी भी जाके विजिट करके कोई भी चीज़ आप पढ़ सकते हो, सीख सकते हो। और साथ में Telegram चैनल ज्वाइन कीजिएगा ताकि जो अपडेट्स आते हैं वो हम हमेशा पोस्ट करते रहें। तो दोस्तों, दोस्तों थैंक यू वेरी मच और मिलते हैं अगले वीडियो में जहाँ पे बात करेंगे दोस्तों कॉनकॉर के जो शेयर है, कॉनकॉर लिमिटेड, उसके बारे में बात करेंगे, उसका एनालिसिस करेंगे और आपको बता सकते हैं कि क्या उस शेयर में इन्वेस्ट करना सही है या क्या आपकी मूवमेंट वहाँ पे होनी चाहिए। ओके दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।